आप सभी लोगों का स्वागत है एक बार फिर से KJ CLASSES के यूट्यूब चैनल पर। थंबनेल आपने बिल्कुल सही पढ़ा। हाँ, अगर आपका GST Number CANCEL हो गया है और रिवोकेशन का टाइम निकल गया है और अपील का भी टाइम निकल गया है, तब भी आपको GST Number Revoke करने की फैसिलिटी मिलेगी। सर ऐसा आप क्यों कह रहे हो? मैं आपके सामने एक हाई कोर्ट की judgement पढ़कर दिखा रहा हूँ, जो Uttarakhand high court की judgement है, ठीक है ना, और ये दिसंबर की है, ठीक है। अब जरा इस judgement को जरा ध्यान से समझना, ये कहती क्या है judgement. यहाँ पर जरा समझिएगा जो जजेस हैं वो क्या कह रहे हैं। केस क्या था, एक व्यक्ति था सिविल कॉन्ट्रैक्टर, ठीक है ना, उसने छः महीने की रिटर्न फाइल नहीं करी, उसका रजिस्ट्रेशन कैंसिल कर दिया गया, वो रिवोकेशन के लिए गया, ठीक है ना, हो सकता है रिवोकेशन का टाइम निकल गया हो, सारी रेमेडी उसकी ख़त्म हो चुकी हो। तो उसने क्या करा, हाई कोर्ट में एक WRIT PETITION डाली, और हाई कोर्ट में WRIT PETITION डाल के क्या कहते हैं कि भाई जो मेरा GST रजिस्ट्रेशन कैंसिल हुआ है 28 फरवरी 2022 को, ठीक है ना, मैं सारा का सारा टैक्स पे करने को तैयार हूँ, इंटरेस्ट पे करने को तैयार हूँ और लेट फीस पे करने को तैयार हूँ, जो भी होती है, आप मेरा, ठीक है, रजिस्ट्रेशन Revoke करा दो। तो जब जज साहब इस WRIT PETITION को सुन रहे थे तो उन्होंने क्या संज्ञान लिया, उन्होंने संविधान की बात करी। अगर आपको पता हो तो हमने पहली क्लास में संविधान पढ़ाया था, तो संविधान के आर्टिकल 21 की बात करी। आर्टिकल 21 क्या कहता है भाई? आर्टिकल 21 कहता है कि भाई हर व्यक्ति को, हिंदुस्तान के हर व्यक्ति को राइट्स है, ठीक है, right to life of a citizen of this country. तो सर रजिस्ट्रेशन कैंसिल करने से क्या दिक्कत आ रही है, कहाँ उसके जीवन यापन पे दिक्कत आ रही है? सर जीवन यापन पे दिक्कत आ रही है क्योंकि अगर किसी व्यक्ति का रजिस्ट्रेशन कैंसिल हो गया तो अब वो प्रोफेशनल कोई बिल रेज नहीं कर सकता। अगर वो कोई बिल रेज नहीं करेगा तो उसे पेमेंट नहीं मिलेगी, पेमेंट नहीं मिलेगी तो उसके घर में रोटी नहीं आएगी। तो ये सारी सिचुएशन का संज्ञान लेते हुए उन्होंने कहा अगर किसी व्यक्ति का रजिस्ट्रेशन कैंसिल होता है तो उसका लाइवलीहुड, उसका जो जीवन है वो जी नहीं पाएगा, ठीक है ना, मर जाएगा बेचारा। तो गवर्नमेंट ने क्या बोला कि भाई इस, इस तरह के रजिस्ट्रेशन कैंसिल मत करो। जब हाई कोर्ट ने वाली judgement दी तो उसके बाद अभी जो GST काउंसिल की मीटिंग थी वो जागे, उन्होंने कहा हाँ भाई बात तो सही कह रहे हैं हाई कोर्ट्स, ठीक है। तो उन्होंने सेक्शन 30 के अंदर चेंज करने की बात करी और साथ में एक एमनेस्टी स्कीम लाने की बात करी, लेकिन अभी ये एमनेस्टी स्कीम नहीं आई। तो अगर आपका किसी का रजिस्ट्रेशन कैंसिल हो गया है तो और आपको कोई रिप्लाई बना कर देना है, डिपार्टमेंट के पास जाना है, तो आप इस हाई कोर्ट का संज्ञान लेकर और ये जो GST काउंसिल की प्रेस लीजिए, इसे लेकर अपना GST Revoke करा सकते हैं। अगर ऑफिसर कर देता है तो बहुत बढ़िया है, नहीं तो आपको वेट करना पड़ेगा। लेकिन आशा बिल्कुल ना खोए कि अब रजिस्ट्रेशन कैंसिल हो गया, अब बिजनेस कैसे होगा, कोई दूसरा रास्ता बता दो, क्योंकि हो सकता है प्राइवेट लिमिटेड कंपनी का केस हो, उसमें आईटीसी बहुत सारा पड़ा हो, तो उस वाले केसेस में आप क्या करोगे भाई। प्रोप्राइटरशिप में तो ये होता है कि चलो रामलाल का ख़त्म हो गया, ठीक है, GST Number तो वो अपनी वाइफ धन्नो के नाम पर ले लेगा, ठीक है ना। प्राइवेट लिमिटेड में कोई कैसे करेगा? तो यहाँ पर इस विषय को लेकर ये सेक्शन 30 में भी चेंज करने की कोशिश कर रहे हैं। तो अगर आपके किसी क्लाइंट का रजिस्ट्रेशन कैंसिल हो गया है और वो उसी रजिस्ट्रेशन को दोबारा चलाना चाहता है, उसी पैन नंबर पर चलाना चाहता है, तो उसके लिए एक रेमेडी मिल सकती है। यहाँ पर ये कोशिश कर रही हैं, क्योंकि यहाँ पर अगर वो उस रजिस्ट्रेशन को दोबारा चालू नहीं करेंगे तो यहाँ पर आर्टिकल 21 का वॉयलेशन है। तो आपको कैसी लगी है वीडियो, ठीक है, आप हमें ज़रूर बताएं, कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएं, वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। और हाँ, पूरे महीने हमारे वेबिनार है, अगर किसी ने अभी तक वेबिनार्स का मेंबरशिप ज्वाइन नहीं करी है तो उसे फटाफट ज्वाइन कर लीजिए। बैंक ऑडिट पर वेबिनार है, हर चीज़ पर वेबिनार है, और होली का डिस्काउंट बहुत अच्छा रिस्पॉन्स आपने दिया, अब ख़त्म होने वाला है, तो अगर किसी ने अभी तक डिस्काउंट नहीं लिया है तो होली के डिस्काउंट का भी मज़ा ले ले। चलिए इस वीडियो को यहीं पर क्लोज करते हैं। होली का डिस्काउंट आपको पता ही है, चल ही रहा है, आप सब लोग जिसे ज़रूरत होगी वो ले ही लेगा, ठीक है ना। तो इस वीडियो को यहीं पर क्लोज करते हैं। वीडियो देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद करना चाहता हूँ, ठीक है। और अभी मिलेंगे शाम को, ठीक है, 7 से 9 में, किसमें, इनकम टैक्स के बैच में, जो कि हर सैटरडे टू सैटरडे चलता है। संडे को मिलेंगे 11 से 1 में वेबिनार में और 3 से 7 में GST के कोर्स में। अगर किसी ने अभी तक ज्वाइन नहीं करा है तो अपनी नॉलेज को बढ़ाने के लिए आप उसे ज्वाइन कर सकते हैं। इस वीडियो को देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद। Thank you for watching.